ओके, चलिए दोस्तों, पुनः आपका फिर से स्वागत है एक और नई वीडियो के अंतर्गत। और इस वीडियो के अंतर्गत दोस्तों जो हम लोग बात करने वाले हैं वो एक इंपॉर्टेंट अपडेट के बारे में बात करने वाले हैं। जैसे कि आप लोगों को पता होगा कि काफ़ी समय से ये बात बताई जा रही है और अलग-अलग न्यूज़पेपर्स के अंतर्गत जताई भी जा रही है कि आने वाले समय के अंतर्गत जो है आपके जो ये अलग-अलग कोर्सेज हैं उन कोर्सेज को बंद करके आपके कुछ अब लिमिटेड कोर्सेज चलाए जाएँगे। यानी कहने का तात्पर्य ये है कि जो शिक्षक बनना चाहते हैं आने वाले भविष्य के अंतर्गत टीचर बनना चाहते हैं, तो उनकी जो योग्यता है ना, जैसे कि पहले आप लोग डीएलएड करते थे, एनटीटी करते थे, बीएड करते थे, अलग-अलग दसवीं के बाद, बारहवीं के बाद या फिर ग्रेजुएशन के बाद अलग-अलग कोर्सेज होते थे। जैसे कि डीएलएड होता है बारहवीं के बाद, बीएड होता है ग्रेजुएशन के बाद, अलग-अलग प्रकार के, किसी ने 18 महीने का, किसी ने एक साल का, ऐसे करके करा होगा। लेकिन अब जो है इसके अंतर्गत पूरी की पूरी प्लानिंग करी जा रही है, जो कि नया हमारा एनईपी आया है 2020 का, उसके अंतर्गत इसकी प्लानिंग चल रही थी 2020 से ही। लेकिन कंफर्म पता नहीं चल पा रहा था कि आखिरकार ये लागू कब से होगा और कब तक ये सारी चीजें निकल कर आएँगी। तो उसी के अंतर्गत दोस्तों अब कंफर्म कर दिया गया है कि आने वाला जो साल होगा 27 और 28, वो जो होगा वो आखिरी सत्र होगा। उसके बाद किसी भी प्रकार का जो एक टीचिंग से रिलेटेड अलग-अलग कोर्सेज हुआ करते थे उनको बंद कर दिया जाएगा। पात्रता जो होगी वो बिल्कुल ही बदल जाएगी, योग्यता जो होगी वो बिल्कुल ही बदल जाएगी। तो वो क्या है, तो आने वाले अगर आप भविष्य के अंतर्गत टीचर के लिए कोर्स करना चाह रहे हो या टीचर बनने का अलग-अलग प्रकार के जो कोर्सेज होते हैं उसके अंतर्गत आप एडमिशन लेना चाह रहे हो, तो आप लोगों को ये जानकारी होनी चाहिए भाई किसमें एडमिशन ले और किसमें ना ले। ठीक है, तो आइए मैं पूरी की पूरी डिटेल बता देता हूं। एक छोटा सा अपडेट है लेकिन अच्छा और मोटा अपडेट है। तो देखो दोस्तों, अगर आप लोग आज का न्यूज़पेपर पढ़ोगे, न्यूज़पेपर कौन सा, तो हिंदुस्तान टाइम्स। तो अगर आप आज का पेपर ये पढ़ोगे तो उसके अंतर्गत ये आर्टिकल साफ-साफ लिखा गया है और उसके बारे में डिटेल में बारे भी बा, बात भी करी गई है। क्या लिखा है देखो कि छह साल में बदल जाएगी शिक्षक भर्ती की योग्यताएँ या योग्यता। कहने का तात्पर्य ये है कि आज से आने वाले पांच से छह सालों के अंतर्गत, क्योंकि कई आजकल के हमारे ऐसे ही जनरेशन होंगी जो अभी दसवीं में, ग्यारहवीं में, बारहवीं में होंगी और आने समय में टीचर बनने का प्रयास भी करेंगे वो लोग, जैसे कि हमने और आप लोगों ने करा था। ठीक है, तो उसके अंतर्गत जो है अब पूरी की पूरी जो है वो ये जो संभावनाएं हैं, जो कोर्सेज हैं वो बदल जाएँगी। क्या-क्या बंद होंगे और क्या-क्या करना चाहिए उनके बारे में आइए विस्तार से बात कर लेते हैं। लेकिन मैं आपको पहले ही बता दूँ, अगर आपने सत्र 2023-24 या 24-25 के अंतर्गत एडमिशन लिया है तो घबराने की जरूरत नहीं है, आपका सेशन पूरा का पूरा कंप्लीट होगा, आप मान्य होगे। अब जैसे मैंने कोर्स करा था 2011-13 के अंतर्गत, तो ये थोड़ी कि मैं इनवैलिड हो जाऊंगा या मुझे नौकरी से बाहर कर दिया जाएगा, नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। वो सारी की सारी चीजें वो वैसी की वैसी रहेंगी, आने वाले भविष्य के अंतर्गत बदल जाएगा। ठीक है, चलिए क्या है इसको पूरा थोड़ा सा मैं जूम कर देता हूं ताकि आप लोग भी पढ़ सको और अच्छे से समझ सको। तो देखो दोस्तों, यहां पर साफ साफ बोल रखा है कि वित्तीय वर्ष 2027 और 28 तक जो एक एक करके क्या हो जाएंगे, समाप्त हो जाएंगे डीएलएड कार्यक्रम। तो अलग अलग प्रकार के जो डीएलएड करते थे, आप लोगों को पता है कि हम लोग कक्षा एक से पांच के लिए क्या करा करते थे, तो जिसे हम अलग अलग सेशन के अंतर्गत डीएड कहते हैं या फिर कई जगह पर इसको डीएलएड भी कहा जाता है। वैसे तो डीएलएड इसका नाम अच्छा है, एक्यूरेट है, लेकिन कहीं पर इसे डीएड कहा जाता है या फिर डाइट कहा जाता है या जेबीटी कहा जाता है। वो कक्षा एक से पाँच के लिए हुआ करता है और ज़्यादातर जो विद्यार्थी थे पहले यही करते थे। जैसे ही एनआईएस ने जो बीएड वाला करा और बीएड वालों को एक से पाँच में एलिजिबल कर दिया गया तो बीएड ज़्यादा करने लग गए थे अभ्यर्थी, और बाद में जाकर हमें और आपको कहीं ना कहीं उसका क्या खामियाजमा भी भुगतना पड़ा। तो आगे जाकर आपको इसी तरीके से और कोई परेशानी ना हो तो अभी से आप लोग अपडेट रहिए इन चीजों को लेकर, ठीक है। तो एक तो ये है कि सत्ताईस अट्ठाईस तक आप लोगों का, जैसे कि मान लो किसी ने एडमिशन लिया होगा पच्चीस छब्बीस और छब्बीस सत्ताईस के अंतर्गत आने वाले सालों के अंतर्गत, तो उसका कैंसिल नहीं होगा, उसको घबराने की जरूरत नहीं है। आराम से आप अट्ठाईस तक ये पूरी की पूरी तैयारी कर सकते हो। जब भी रोका जाएगा, बंद किया जाएगा, आपको एडवांस में सारी की सारी सूचना दी जाती है और मैं भी आप लोगों को समय समय पर अपडेट दे दूंगा। यहां पर भी देखो साफ बोल रखा है कि छह सालों में राज्यों में जो यूजीसी ने बताया है, जो कि आपके अलग-अलग कार्यक्रम करती है यूनिवर्सिटीज के लिए, तो उसी के अंतर्गत ये बोला गया कि हम अलग-अलग इन चीजों के लिए, बहुविषयक के लिए क्या कर रहे हैं दोस्तों, कार्रवाई कर रहे हैं और अलग-अलग संस्थानों के रूप में इसकी तैयारी कर रहे हैं, ठीक है। अगर आप यहां पर पढ़ोगे देखो साफ-साफ लिखा है कि छह साल बाद यानी कि सन 2030 में से शिक्षक भर्ती की जो न्यूनतम योग्यता होगी वो बदल जाएगी। चार वर्षीय जो एकीकृत शिक्षा शिक्षक शिक्षा कार्यक्रम, जिसे आप लोग कह सकते हो I E T E P, ये कह सकते हो कि आधार पर स, क्या है, सभी तरह के शिक्षकों की बहाली की जाएगी। यानी कहने का तात्पर्य ये है कि अब आने वाले सालों के अंतर्गत आप लोगों को इस प्रकार का कोई भी कोर्स देखने को नहीं मिलेगा। तो क्या देखने को मिलेगा, तो चार साल का, फोर ईयर का आपको क्या देखने को मिलेगा, एक कोर्स देखने को मिलेगा, जिसे आप लोग सरल भाषा में समझने की कोशिश करो तो बीएड कह सकते हो। अब कई विद्यार्थी ये समझ नहीं पा रहे हैं कि चार साल का बीएड किसके लिए होगा, तो दोस्तों ये होगा उनके लिए जो ट्वेल्थ पास होंगे, ध्यान रखिएगा, जो ट्वेल्थ पास होंगे उनके लिए होगा। जो ग्रेजुएशन पास होंगे उनके लिए दो साल का होगा, ध्यान रखिएगा। जो अगर आप लोग आगे जाकर बीए करते हो या फिर बीकॉम करते हो या फिर बीएससी करते हो, आप लोगों के लिए होगा ये दो साल का, ध्यान रखिएगा। और अगर आप लोग एमए करते हो या फिर एमकॉम करते हो या फिर एमएससी करते हो, आप लोगों के लिए होगा ये एक साल का। कोर्स एक ही रहेगा, उसका समय ड्यूरेशन अलग अलग हो जाएगा आपके जो पढ़ने लिखने का, उसका आपका जो डिग्री आपने ले रखी है उसके अनुसार। बारहवीं के बाद करोगे तो चार साल का होगा, जो कि आप लोगों को यहाँ पर लिख रखा है, देखो कि चार वर्षीय एकीकृत शिक्षक शिक्षा कार्यक्रम जो होगा वो चलवाया जाएगा, ठीक है। लेकिन आगे आप पढ़ोगे, इतना ही नहीं, वित्तीय वर्ष 2027-28 तक एक एक करके शिक्षक प्रशिक्षण के लिए अभ्यर्थियों के लिए होने वाले सभी प्रकार के डीएलएड कार्यक्रमों को समाप्त कर दिया जाएगा। यानी कि अभी आप लोगों ने डीएलएड के अंतर्गत एडमिशन लिया होगा, डीएड के अंतर्गत जिसे बोल लो, जेबीटी बोल लो, डाइट बोल लो, उसके अंदर एडमिशन लिया होगा, तो 2027-28 तक आपके समाप्त कर दिए जाएंगे। तो किसी को करना है तो 27-28 तक करिए, वैलिड रहेगा, किसी भी प्रकार का कोई भी इसको धुतकार नहीं सकता है। उसके बाद इस प्रकार के कोर्सेज आएंगे आपके, चार साल के आपके बीएड स्टार्ट हो जाएंगे। कितने कितने साल किस किस के लिए वो मैंने आपको बता दिया है। ट्वेल्थ के लिए आपका चार साल का, ग्रेजुएशन के लिए दो साल का और पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए एक साल का। अगर आप इसी को आगे पढ़ोगे तो देखो बोल रखा है कि फिलहाल चौबीस पच्चीस सत्र क्या है ही शिक्षक शिक्षण प्रशिक्षण के लिए अंतिम सत्र होगा। दरअसल अब देश भर में शिक्षकों की बहाली के लिए न्यूनतम योग्यता में बदलाव किया जाना है। तो कहने का तात्पर्य यह है कि चौबीस पच्चीस वाला जिसने एडमिशन लिया है वो आखिरी सत्र है, क्योंकि चौबीस पच्चीस हो गया और फिर उसके बाद में ये अगला साल आएगा पच्चीस छब्बीस होगा और वो सत्ताईस टच कर ही लेगा, तो वो जो होगा आखिरी सत्र होगा। तो आप लोगों को किसी भी प्रकार का परेशान होने की जरूरत नहीं है। आगे बोल रखा है देखो, वर्तमान में ये अलग अलग राज्यों में अलग अलग है। हालांकि झारखंड समेत कई राज्यों में डीएलएड जैसी शिक्षक प्रशिक्षण कार्यक्रमों को समाप्त कर दिया गया है। तो आप लोगों को पता होगा झारखंड वगैरह में डीएलएड नहीं होता है, वहां पर बंद कर दिया गया है। और जल्दी जो है वो बिहार समेत अन्य राज्यों में भी ये ऐसा ही कार्यक्रम किया जाएगा, मतलब डीएलएड वगैरह को बंद कर दिया जाएगा। अभी डीएलएड हो रहा है बिहार के अंतर्गत, जिसकी फीस अप्रोक्सीमेटली एक लाख पच्चीस हजार बताई जाती है, ठीक है। भागलपुर समेत पूरे प्रदेश और देश भर में अब शिक्षकों की जो भर्ती के लिए न्यूनतम योग्यता में बदलाव किए जाने को लेकर कार्य योजना तैयार की जा रही है और इसमें बिहार समेत देश भर के जो डाइट है उन सभी की संख्या का इजाफा किया जाएगा, जो कि आप लोगों को पता है दिल्ली के अंतर्गत इसी को ही डीएलएड को डाइट कहा जाता है। तो ये जो डाइट कॉलेजेस होते हैं ना, ये प्रशिक्षण देते हैं टीचर्स को, ठीक है, बनने के लिए शिक्षक अभ्यर्थियों को, तो उसी की संख्या बढ़ाने की बात कर रहे हैं। और इसके बाद शिक्षकों की यो, ये क्या है, इसके बाद शिक्षकों जो है वो कई तरह के जो सेवाकालीन शिक्षण प्रशिक्षण की योजना पर काम शुरू कर दिया गया है। शिक्षा मंत्रालय की अंतिम क्या है अवधारणाओं के अनुसार आने वाले छह सालों यानी कि 2030 तक बिहार समेत सभी राज्यों को विश्वविद्यालय अनुदान आयोग के, जो कि आपको अभी मैंने बताया था यूजीसी के द्वारा, ठीक है, इसमें जो बहुविषयक संस्थाओं को क्या होगा विकसित करने की तैयारी करनी होगी, जब शिक्षक अभ्यर्थियों को स्नातक के बाद दो वर्षीय जो विशेष विषय में बीएड डिग्री मान्यता भी बहाल रहेगी। तो देखो दोस्तों, साफ साफ बोला मैंने आपका कि ग्रेजुएशन के बाद दो साल का, यहाँ पर साफ साफ लिखा है देखो दो वर्षीय। अब आगे पढ़ोगे तो देखो चार वर्षीय स्नातक डिग्री होगी या फिर किसी विशेष विषय में जो एमए किए होंगे उनके लिए एक वर्षीय होगी। तो वही वाली बात है, ट्वेल्थ के बाद चार साल का, ग्रेजुएशन के बाद दो साल का और पोस्ट ग्रेजुएशन के बाद एक साल का हो जाएगा। तो कुल मिलाकर आप लोगों के लिए ये खबर है। तो कहने का कहने का मतलब यहाँ पर क्या निकल के आता है, कहने का मतलब ये है कि सत्र 2024-25 आखिरी सत्र है, जिस चीज को एडमिशन लेना है वो एडमिशन ले लीजिएगा। इसके बाद डीएलएड बंद कर दिया जाएगा। उसके बाद क्या होगा, तो विशेष प्रकार का ये जो निकला है कार्यक्रम, चार साल, दो साल, एक साल, कोर्स एक ही है, बस समय के साथ इसका ड्यूरेशन कम होता हुआ जाएगा। ट्वेल्थ के बाद अलग ड्यूरेशन होगा, ग्रेजुएशन के बाद अलग ड्यूरेशन होगा और पोस्ट ग्रेजुएशन के बाद अलग ड्यूरेशन होगा। क्योंकि देखा जाए तो ऑलरेडी उस विद्यार्थी ने जो वो पढ़ रहा है वो काफी समय लगाया अलग अलग प्रकार की चीजों को, नॉलेज को ग्रैब करने के लिए। तो इस हिसाब से देखा जाए तो बिल्कुल ठीक है। तो ये तो बात होगी दोस्तों आपकी कोर्स की। अब बात रही दोस्तों पात्रता की। तो देखो दोस्तों कहीं ना कहीं आप लोगों को पता है कि अब जैसे कि इसके अंतर्गत बदलाव किया गया है, उसी प्रकार से tet के अंतर्गत भी बदलाव करने की बात हो रखी है। जैसे कि अभी जो आपका tet होता है वो कक्षा एक से पांच के लिए होता है और कक्षा छह से आठ के लिए होता है। लेकिन आने वाले समय के अंतर्गत कक्षा नौ से दस में भी tet देखने को मिलेगा और ग्यारह से बारह भी tet देखने को मिलेगा। जैसे कि अभी आपका ये पूरा का पूरा देखने को मिल रहा है ना क्या कि ये कोर्सेज बंद किए जा रहे हैं और टेटो के अंतर्गत आपका कुछ इतना नहीं है। लेकिन अभी आपको पता होगा कुछ समय पहले अपडेट आया था कि सीटेट जो है वो इसके ऊपर विचार मंथन कर रही है। आने वाले समय के अंतर्गत आपको इन दोनों क्लासेस के अंतर्गत भी आपको सीटेट क्वालिफाई देखने को यानी कि करने को जरूरी यानी कि अनिवार्य कर दिया जाएगा। अब ये कब तक किया जाएगा ये अभी पॉसिबल नहीं है, कुछ जानकारी नहीं है, लेकिन आने वाले समय के अंदर कर दिया जाएगा। जहां तक ख्याल है जैसे कि ये पूरा का पूरा विवरण तैयार हो रहा है इसी के आसपास भी आपको ये लागू देखने को मिलेगा। तो ये तो हो गया दोस्तों आपकी इसकी और इसकी। मैं ये कहना चाहूंगा भाई सरकार से भी और आप लोगों से भी कि भाई जिस सरकार जिस तरीके से बीएड कोर्सेज को या कोर्सेज को टीचिंग को बिल्कुल बदल दिया गया है, सीटेट वालों को बदल आ, बदला जा रहा है, बाकी देशों में जब प्रदेशों में देखा जाए तो इसमें है आपका tet, लेकिन सेंट्रल में नहीं था। ये कर रही है अच्छी बात है, अच्छी गुणवत्ता वाले टीचर ले रही है अच्छी बात है, लेकिन दोस्तों साथ ही साथ में सरकार को यह भी सोचना चाहिए कि एक टाइम ड्यूरेशन रखो, उस टाइम ड्यूरेशन के अंतर्गत आपको वैकेंसीज भी देनी चाहिए। ये नहीं कि बस कोर्सेज कोर्सेज में बदलाव किए जाओ, अपने अपने पैसे इकट्ठे किए जाओ और बच्चे को नौकरी के नाम पर बस दिलासे ही दिए जाओ। जैसे कि एक समय का एक समय पर केवीएस था, बहुत अच्छी संस्था थी, एक समय पर यह था कि इसकी जो वैकेंसीज आती थी वो पर ईयर आती थी, हर साल इसका फिक्स था कि अगस्त से लेकर दिसंबर के बीच में इसकी वैकेंसीज आती थी, भले ही कम आती थी, ढाई हजार, तीन हजार, चार हजार आती थी, हर साल वैकेंसीज दोगे तो कम ही आएगी, सीधी सी बात है, लेकिन हर साल आती थी केवीएस। इस चीज के अंतर्गत बहुत ही मान लो अच्छी संस्था थी। अब इसी के लिए बाकी और संस्था जैसे कि आजकल चुनाव के कारण बीपीएससी, बीपीएससी बहुत अच्छा काम कर रही है, मानता हूँ टीआरई के लिए, ये अपना पूरा का पूरा चार्ट ही तैयार करके दे देते हैं, मैं बहुत अच्छा मान रहा हूँ इसको, लेकिन ये कब तक रहेगा कंटिन्यू, ये वाली बात है। क्योंकि अभी आपको भी पता है कि जब तक चुनाव है, चुनाव के अंतर्गत ही देखने को मिलेंगे, 25 के बाद चुनाव खत्म हो जाएंगे, उसके बाद देखते हैं कितने साल बाद देखने को मिलेंगे। अब केवीएस के अंतर्गत भी यही हो गया कि केवीएस भी अब हर साल नहीं निकाल रही है। केवीएस ने पहले ऐसा करा कि हर साल लिया करती थी, फिर इसने हर साल को छोड़कर हर दो साल में लिया लेना जाना शुरू करा, अब दो साल वाला भी इन्होंने रिकॉर्ड तोड़ दिया। तो सरकार को मैं यही कहना चाहूँगा और आप लोगों से भी अनुरोध करना चाहूँगा, भाई कुछ स्तरों पर काम करना ज़रूरी है, ये नहीं कि बस वेट करते रहो वेट करते रहो, नहीं तो भाई एज निकल जाएगी, परेशानी होंगे हम लोग, ठीक है। तो सरकार को जैसे ये नियम बना रही है उसी तरीके से नियम भी बनाना चाहिए कि हर साल इस समय इस दिन इतनी वैकेंसीज आएंगी, वैकेंसीज आएंगी भले ही कम आए, ठीक है। तो इसके ऊपर, क्योंकि बच्चा क्या होता है, निराश होता है, बस कोर्स कर लिया, बैठा हुआ है, इंतजार में लगा हुआ है, दो साल तीन साल तैयारी करी, कब तक करेगा, एज निकल रही है बच्चे को, और कुछ भी देखना होता है और कुछ भी चेक करना होता है, ठीक है। तो उस हिसाब से कहीं ना कहीं सरकार के देखा जाए तो बच्चा डिसपॉइंट होता है, उस हिसाब से देखा जाए तो कुछ ना कुछ हम लोगों को, आप लोगों को, सरकार को करना चाहिए, ठीक है। बाकी देखते हैं आने वाले समय के अंतर्गत और क्या-क्या बदलाव होंगे। तो ये था दोस्तों एक इंपॉर्टेंट अपडेट, उम्मीद करता हूँ आप लोग समझ गए होंगे। बाकी किसी भी प्रकार की कोई और अपडेट होगी तो मैं आप लोगों को जरूर देने का प्रयास करूंगा। तो आज के लिए अभी के लिए बस इतना ही, बाकी शाम को मिलेंगे अपनी क्लास के अंतर्गत। जब तक के लिए सभी दोस्तों को धन्यवाद।